तो अ आज हम डिसकस करेंगे हिंदी प्रैक्टिस iad2 के लिए यहां पर जो यह है यह प्रशन पत्र जुनियर साइक अध्यापक शिक्षन बरती प्रिक्षा के लिए यह आपकी हिंदी साइति के प्रतिक प्रीक्षा के लिए महतपूर्ण है जैसा कि हम बात करेंगे LTE, Commission or TET, Antinet, PGT, Hindi इत्यादी के लिए महत्पूर्ण है इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक ध्यानपरूपक देखेगा ठीक है ना सभी क्या इसको लाब मिलेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर जो पहला प्रशन है इसमें पूछा गया था अपरणश काब्बे का सुपरसिद्चंद कौन सा है तो यहाँ पर जो पहला प्रशन है इसका सही विकल्फ हो जाएगा पदड़िया जो पदड़िया है ये अपरंश काब्बे का सुप्रिसिंद चंद माना जाता है अगला कोशन है दो पृत्वी राज रासों मुलता किस तरह का काब्बे है तो जो पृत्वी राज रासों मुलता माना जाता है किस पर का काब्बे होगा तो यह होगा बीर काब्य ठीक है न यहाँ पर सही बिकल्ब हो जाएगा पृत्वी राजरासों के रचनाकार होंगे चंदवर्दाई ठीक है अगला कोशने तीन तंचित्त और मन राजा की न इस पंक्ति में किस परकार की बर्णन शैलिका प्रियोग हुआ है तो यहाँ पर हुआ है समासुक्ति शैलिका बर्णन सही बिकल्ब यहाँ पर भी हो जाएगा जो यह पंक्ति है पदमाबत महाकब्य से ली गई है और जो पदमाबत महाकब्य है यह आपके जाईसी की रचना होगी आपके लिए एक्प्रशन छोड़ देता हूँ आपने बताना है पदमाबत महाकब्य में कितने समय या खंड है ठीक है न या कितने भागे इसका आपने कुमेट बॉक्स में अवश्य जवाब देना है अगला कोशन है चार भाषा भूशन के रचैता कौन है तो जो भाषा भूशन रचना है इसके रचनाकार हो जाएंगे विकल्प दी जस्वतन सी हैं जो ये रचना और कवी हैं ये दोनों ही रिधिकाल से सबंद रखते हैं इसका भी आपने विशेश कर ध्यान रखना है अगला कोशन है नई कहानी की विशेश उपलब्धी किस क्षित्र से नहीं रही है तो जो पांचवे का सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा महानगरिय संतरास के चित्रण में ठीक है ना इसका नई कहानी के उपलक्ष में सही कथन नहीं होगा पांचवे का सही विकल्प हो जाएगा बाकी बदलते सामाजिक पारिवारिक रिष्टों के चित्रण में सही होगा ब्यक्ति के अकेलेपन के चित्रण में ये भी सही होगा राजनीतिक महोभं के चित्रण में ये भी सही हो जाएगा हाँ दोस्तों हमने इसे पिछली वीडियो के लाइक का टार्गेट रखा था 50 आप लोगों ने वह कंप्लीट नहीं करा दोस्तों अनुरोध है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किजएगा क्योंकि इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है कि नई वीडियो बनाए जितना जल्दी आप हमारे टार्गेट को कंप्लीट करते हो उससे हमें प्रोथसान मिलता है इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है तो इस वीडियो का भी हम लाइक का टार्गेट 50 रखते हैं ठीक है न इसको आपने वश्याव कंप्लीट करना है अगला कोशन है अंधे की लकडी का क्या अर्थ होगा तो जो अंधे की लकडी का अर्थ होगा तो ये होगा एक मातर सहारा साथवें का सही विकल्प सी हो जाएगा अगला कोशिन है यहाँ पर आठ नुतन ब्रमचारी नामक उपनियास के लिख कौन है तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो यह हो जाएगा बालकिश भट आठ विंग का सही विकल्प C हो जाएगा अगला प्रशिन है प्रिक्षा गुरू का प्रकाशन बर्ष क्या है तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो प्रिक्षा गुरू है यह उपनियास है और इसे हिंदी का प्रतम उपनियास भी माना जाता है और इसका प्रकाशन बर्ष पूछा गया है तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प A, 1882 अगला कोशन है रीती के लिए मार्ग शर्वत का प्रियो किस अचारे ने किया है तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो यह हो जाएगा विकल्प A, अचारे कुंतक के द्वारा अगला कोशन है 11, सूफी काब्बे की प्रमुख अधार क्या है तो जो सूफी काब्बे का प्रमुख अधार माना जाता है तो यह माना जाएगा हिंदू प्रेम कथाएं ग्यारा का सही विकल्ब भी हो जाएगा यहाँ अगला कोशन है निमन में से कौन सा कतन सत्य होगा तो यहाँ पर चार कतन दिये गए हैं इन में से एक कतन है जो सत्य होगा उसे देख लेते हैं साहित्य जन्समों के हईते का विकास है यह किसका कतन है तो यह हो जाएगा बालकृष्ण भर्ट का कतन ठीक है ना सही बिकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा अगला कोशन है तेरा यह थार्थवाद की मूल विशेष्टा इनमें से क्या है तो यह हो जाएगा जीवन से परिच करवाना क्या होगा यह थार्थ बात की मुल्व शेष्टा होगी जीवन से परिचित कराना तो तेरा का सही बिकल्प ए हो जाएगा अगला कोशन है गांदीवादी साहित्यकार कौन थे तो बिकल्प में चैन कीजिए तो जो गांदी वादी साहित्यकार के तौर पे जाने जाते हैं ये हो जाएंगे भवानी प्रसाद मिश्र 14 का सही बिकल्प सी हो जाएगा अगला कोशिन है 15 पूछा गया है किस कवी ने भक्ति, श्रिंगार और बीर तीनों विश्रों पर अधिकार पूर्वक लिखा है तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा पदमाकर की द्वारा 15 का सही बिकल्प भी हो जाएगा अगला कोशिन है सर्वेश्वर द्याल सकसेना किस सब्तक के कभी माने जाते हैं तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा बिकल्प सी तीसे सब्तक के कभी माने जाते हैं सर्वेश्वर द्याल सकसेना अगला कोशने 17 इसमें पूछा गया है भक्तमाल के अनुसार रामानन्द के कितने शिश्य बताए गए है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो बो हो जाएगा बिकल्पडी 12 शिश्य बताएगी है उनमें से कवीर परसिद है अगला कोशने 18 मिथक का स्वंद किसे से माना गया है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा 18 का ए अतिमानविय पौरानिक पात्रों से मिथक का स्वंद माना जाता है 18 का सही बिकल्प ए हो जाएगा अगला कोशन है 19, संगीत में एक सुर को दूगने या चोगने सुरू में दूराने की क्रिया को क्या कहा जाता है तो ये कहा जाता है आलाब, सही बिकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा अगला कोशन है महादेवी बर्मा का प्रतम कब्बे संग्रह कौन सा है तो सही बिकल्ब हो जाएगा निहार अगला कोशन है 21 नियाला का पहला काब्बे संग्रह नामी का कहां से प्रकाशित हुआ था तो कुछ समय सोचने के लिए देता हूँ आपको सही बिकल्ब हो जाएगा कलकत्ता से 21 का सही बिकल्ब भी हो जाएगा अगला प्रशिन है बाइस बिजय नी बिजय बैजनती एबं फूलों का गुच्छा किसकी काब्वे प्रितिया हैं तो सही विकल्ब हो जाएगा भारति इंदू हरिश्चंदर की बाइस का सही विकल्ब ए हो जाएगा अगला प्रश्चन है 1992 में ग्यानपिट पुरुष्कार किसे मिला था तो ये मिला था नरेश महता को 1992 में ग्यानपिट पुरुष्कार सही विकल्ब सी हो जाएगा अगला कोशिन है रितिकाल के परबर्टक माने जाती हैं तो ये माने जाते हैं केश्वदास 26 का सही विकल्प ये हो जाएगा पर अचारे रामचंदर शुकल ने रीतिकाल का प्रवर्टक चिंतामनी को माना है इसका आपने ध्यान रखना है और जो डॉक्टर नगेंदर है उन्होंने केश्वदास को माना है अगला कोशीन है पच्चिस परमेश्वर में कौन सा समास होगा तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बी करमधार्य समास 25 का भी सही विकल्प हो जाएगा अगला कोशीन है 26 इसमें پूचा गया है भारतिंदू हरिष्चंदर की कौन सी काबेक्रिति नहीं है इत्तर भिलाब जो ये रचना है भारतिन्दु हरिष्चंदर की नहीं होगी बाकी फूलों का गुच्छा प्रेम मालिका प्रेम सरोवर ये तीन हो ही रचना है भारतिन्दु हरिष्चंदर की होगी गला कोशिण है तुलसी दास प्रनित का प्रथम एतिहासिक नाटक माना जाता है तो ये माना जाता है राज्य श्री को बाकी चंदरगुफ्द, सकंदगुफ्द और धुरूस मामीनी ये तीनों ही जैशंकरपरसाद के ही नाटक है और राज्य श्री भी जैशंकरपरसाद का ही नाटक है अगला कोशिन है 29 चायाबाद को अनेक प्रभीतियों का समूचे किस आलोचक ने कहा है तो जो चायाबाद को अनेक प्रभीतियों का समूचे कहा है ये डॉक्टर नामबर सीहं का कतन होगा 29 का सही भी विकल्प हो जाएगा अगला कोशन है समरिती लेखा किस लेकक का संस्मन्न है तो जो समरिती लेखा संस्मन्न होगा तो ये अग्गे का होगा 30 का सही विकल्प ये हो जाएगा अगला कोशन है 31 निमन में कौन सी निराला की रचना नहीं होगी तो यहाँ पर जो बिकल्प भी है जर्णा ये निराला की रचना नहीं होगी बाकी परीमल गीती का नामी का ये तीनों ही रचना निराला की होगी जर्णा है ये प्रसाद की रचना होगी ठीक है न अगला कुशन है 32 बिहारी किस राजा के दरवारी कभी थे तो ये थे जैपूर नरेश जैसियं के दरवारी कभी किस के थे बिहारी जैपूर नरेश जैसियं के अगला कोशिन होगा इन में से किस अलोचिक ने अपना कौन सा अलोचना गरंथ लिखकर हिंदी के सनातकूतर कक्षाओं के पाठ्ठेक्र में आलोचना के अभाव को पूरा करने का सरप्रतम सफल प्रियास किया था तो यहाँ पर सही विकल्फ हो जाएगा श्यामसुंदर दास्दवरा साहित्य लोचन नामक आलोचना गरंथ लिख कर ठीक है 33 का सही विकल्फ डी हो जाएगा बाकी गंथों को भी देख लेते हैं जो बिशव सहीत्य विमर्ष है तो यह किसकी रचना होगी यह होगी पदुमनाल पनालाल बक्षी की आगे है समालोचना यह गया परसाद अगनी होत्री की होगी और जो सबसे प्रसिद है चिंतामनी यह रामचंदर शुकर की होगी आपने बताना है कि अब तक चिंतामनी के कितने भाग परकाशित हो चुकी हैं यह आपके लिए दूसरा प्रसाद छोड़ देता हूँ अगला कोशिन है 34 इसमें पूछा गया है तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा बिकल्प्टी का माईनी अगला कोशिन है 35 मनुष्य के आचरन के प्रवर्थक भाव या मनोविकार ही हो होते हैं बुद्धी नहीं यह कतन किसका है तो जो यह कतन है यह हो जाएगा बालकृष्ण भटका 35 का सही बिकल्प भी हो जाएगा किया कतन है मनुष्य के आचरन के प्रवर्थक भाव या मनोविकार ही होते हैं बुद्धी नहीं यह कतन हो जाएगा बिकल्प डी बालकृष्ण भटका अगला कोशिन है 36 इसमें पूछा किया है सब्वेता कोई और ही चीज है उसका देह से इतना समंध नहीं जितना मन से यह कतन प्रेमचन की किस कहानी का अंश है तो यहाँ पर जो 36 है इसका सही बिकल्प भी बताना है तो 36 का सही बिकल्प हो जाएगा सब्वेता का रहस्य है यहाँ से आपको इनकी एक कहानी का नाभी पता चल जाएगा कि सब्वेता का रहस्य प्रेमचन जी की ही कहानी है यहाँ पर कतन को फिर से देख लेते हैं सब्वेता कोई और चीज है उसका देह से इतना समन्द नहीं जितना मन से तो ये कतन प्रेमचन जी की कहानी सब्वेता का रहस्य से लिया गिया है अगला कोशने 37. कामता प्रसाद गुरू का हिंदी ब्याकरण विशे करण्थ जो नागरी प्रצानी सवा काशी से प्रकाशित हुआ था उसका नाम क्या था? तो इसका नाम था Hिंदी ब्याकरण ठीक है इसको ढहँ से लिया प्रशन को कामता प्रसाद गुरू का ब्याकरण विशे करणत कौन सा है? हिंदी ब्याकरण है और ये कहां से प्रकाशीत हुआ था, तो ये हो था, नागरी प्रचानी सवा, काशी से प्रकाशीत. ठीके न, इसका भी ध्यान रखेएगा, प्रशन इस प्रकार से भी बन सकता है. अगला प्रशन है 38 इसमें पूछा गया है प्रादेशिक बोलियों के साथ ब्रजिया मध्य प्रदेश की भाषा का आश्रे लेकर एक सामान्य साहितिक भाषा स्विक्रित हुई है जिसके चार्नों ने नाम दिया तो जिसे चार्नों ने क्या नाम दिया था 38 का से ही बिकल्प हो जगा डी पिंगल भाषा चार्नों ने से पिंगल भाषा नाम दिया था अगला कुशिन हिंदी की सपर्ष गोश महाप्रान दंत भ्यन्जन धोनी है तो यह कौन सा होगा तो यह हो जगा धह बिकल्प सी सही होगा 49 का अगला कुशिन चालिस बह ग्रहन जिसमें सूर्य या चंदर पून्टर धक जाए बाक्याश के लिए एक शब्द का चुनाब कीजी तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा बिकल्प ए खग्रास अगला कोशन है 41 निमलिकित में से कौन सिक्रिती दंडी रचित है तो यह हो जाएगी बिकल्प ए काब्यधर्श 41 का सही बिकल्प ए हो जाएगा अगला कोशन हरी नाम शब्द किस बिवक्ति किस वचन का रूप है तो 42 का सही बिकल्प हो जाएगा शष्टी बिवक्ति होगी और बहु वचन होगा जो हरी नाम है यह शब्द शष्टी बिवक्ति और बहु वचन का होगा तर्टालिस केलाश बाचपई की साहित्य अकादमी पुर्सकार से समानती का बेर रचना कौन सी होगी तो ये होगी बिकल्प सी हवा में हस्ताक्षर जो हवा में हस्ताक्षर है केलाश बाचपई की रचना होगी और ये साहित्य अकादमी पूर्सकार से नवाजी गई है 43 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है 44 सर्बनाम के कितने भेध होते हैं तो यहाँ पर जो सही बिकल्ब हो जाएगा सर्बनाम के 6 भेध होते हैं ठीक है 44 का सही बिकल्ब D हो जाएगा अगला question देख लेते हैं यह 45 इसमें पूछा गिया है निवलिकित निवन संग्रहों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए तो चलिए करते हैं तो यहाँ पर जो पहले थुम कोट का चैन कर लेते हैं सही कोट कौन सा होगा तो सही कोट हो जाएगा यहाँ पर बिकल्प डी तो जो यूग संधियों पर यह किसका निवन्ध होगा तो यह हो जाएगा अग्ये का निवन्ध ठीक है ना बाद विबाद संबाद ये किसका निवन्द होगा तो ये नामबरसियां का निवन्द होगा बिरामचिन ये किसका निवन्द होगा तो ये रामबिला शर्मा का निवन्द होगा बाकी शब्दिता ये किसका निवन्द होगा ये धरमबीर भारती का निवन्द होगा एक बार फिर से देख लेते हैं युग संदियों पर ये निवंद होगा अग्ये का और जो बाद विवाद संबाद है ये नामबर्सियां का निवंद होगा बिरामचिन ये आफका रामबिलाश्वर्मा का निवंद होगा और शब्दिता ये निवंद धर्मबीर भारती का जाएगा अगला कोशिन है 46 इसमें पूछा गया है चंदर लोग के रचनाकार कौन है तो यहाँ पर आपने चैन करना है तो यह हो जाएंगे बिकल्पटी जैदेव अगला कोशिन है 47 लोगनाइक वही हो सकता है जो समनवे करने पर समनवे करने का अपार धहरी रखता या लेकर आया हूँ उनका सारा कबे समनवे की बिराद चेशटा है तो यह कतन हो जाएगा अगला कोशिन है यहाँपर 48 इसमें पूछा गया है रानी केत्की की कहानी के रशनाकार कौन होंगे तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो बो हो जाएगा बिकल्प सी इंशाओ अल्ला खाँ आगे है हिंदी की कालजे पत्री का हंस के संस्थापर का नाम बताईए तो प्रशन संख्या उन्चास में हिंदी की कालजे पत्री का हंस के संस्थापर का नाम होगा बिकल्प भी प्रेम चंद अगला कोशिन है सम्मेलन पत्री का का प्रकाशिन कहां से होता है तो जो सम्मेलन पत्री का है इसका प्रकाशिन होता है इलावाद से 50 का सही बिकल्ब टी हो जाएगा किंद्री हिंदी नेदेशाले के अनुसार मानक उच्चारन क्या होगा तो यहाँ पर जो उच्चारन होगा तो यह होगा 66 बिकल्ब टी बिल्कुल सही होगा कई 66 बोलते हैं को 66 बोलते हैं को 66 बोलते हैं रूपांतर को क्या कहती हैं जिससे उसके कालिय वेपार्थ की समय और उसकी पुर्ण अथवा अपुर्ण अवस्था का बोध हो तो ये कहा जाता है काल 52 का सही विकल्प D हो जाएगा अगला कोशिन है 53 अत्यावशक में संदी बिछे कौन्सी होगी तो ये होगी विकल्प A अतिजम आवशक A सही विकल्प हो जाएगा यहाँ अगला कोशिन है 54 फलों के निमलिकित नामों में से कौन सा एक फार्सी भाषा का फल है या शब्द है तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो बो हो जाएगा अंगूर 54 का सही विकल्प A हो जाएगा अगला प्रशन है 55 आलंबन और उदीपन विभावों के कारण उत्वन भावों को बाहर प्रकाशित करने वाले कारी को क्या कहते हैं तो ये कहा जाता है सथाई भाव स्थाई भाव नहीं अनुभाव कहा जाता है पच्वन का सही विकल्प B हो जाएगा अगला प्रशन है 56 किस लेखक के इतियास क्रेंथ में सरप्रतम हिंदी साहित्ते का काल विभाजन मिलता है तो ये मिलता है जॉर्ज क्रियसरन के तो चपन का सही विकल्प D हो जाएगा अगला प्रशन है 57 इसमें पूछा गया है कहानी और कहानिकार की दिष्टी से एक यूगम शुद्ध है तो वो कौन सा होगा तो वो हो जाएगा विकल्प D ठेस जनेंदर की कहानी नहीं होगी बाकी बापसी उशा प्रिमबदा की कहानी होगी यही सच्छा मनुबंडारी की कहानी होगी जैदोल अग्य की कहानी होगी अगला कोशन है 58 निमलिखित में से एक कथन गलत है तो चैन कीजिए गलत कथन का तो यह हो जाएगा विकल्प D इरावती प्रसाद्वारा लिखी गई कहानी है तो यह इरावती प्रसाद्वारा लिखित कहानी नहीं उपनियासुगा ठीक है न D सही बिकल्प हो जाएगा यहाँ पर बाकी बिकल्प A कामाईनी प्रसाद्वारा लिखा गया महा काब्य है सही हो जाएगा आंसू प्रसाद्वारा लिखित खंड काब्य है तो ये भी सही हो जाएगा काब्य और कला तथा अन्य निवंद प्रसाद्वारा लिचित निवंद संग रहा है तो ये खतन भी सही हो जाएगा बिकल्प D यहाँ पर गलत हो जाएगा अगला कुशन है उनसर आँख का काजल चुराना मुहावरे का क्या अर्थ होगा तो ये होगा सामने या पास की बस्तु चुरा लेना 59 का सही बिकल्प A हो जाएगा अगला कुशन है निमली की शब्दों में से किस शब्द एक में उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है तो यहांपर जो सही बिकल्प हो जायगा तो बो हो जायगा बिकल्प सी कुलीन में अगला कोशिन है इकासिट जमादार शब्द स्त्रोत के अधार पर किस बर्ग का शब्द है तो जो जमादार होगा तो ये हो जाएगा आफके संकर का इकासिट का सही विकल्ब डी हो जाएगा अगला कोशिट है बच्चा लडू के लिए रोता है सही अनुबाद है तो ये संस्कृत में सही अनुबाद कौन सा होगा तो ये हो जाएगा 62 का विकल्ब बी शिशू मुदकाहा रोधती 62 का सही विकल्ब बी हो जाएगा अगला कोशिट है पुरानी हिंदी नामकर्ण किस ने दिया तो ये दिया गया था चंदरधर शर्मा गुलेरी के द्वरा 63 का सही विकल्प वी हो जाएगा अगला कोशन है 64 संस्कृत प्याकरण के नुसार निमन में से शुद शब्द कौन सा है तो ये हो जाएगा विकल्प वी मृत्यो उपरांथ 64 का सही विकल्प वी हो जाएगा अगला कोशन है 65 रातो रात में समास है तो यहाँ पर बताना है कौन सा समास होगा तो ये हो जाएगा अब यही भाव समास 65 का सही विकल्प वी हो जाएगा अगला कोशन है 66 इसमें पूछा गया है किस शब्द में विसर्ग संदी है तो जो बिकल्प ली होगा दुशकर इसमें विसर्ग संदी हो गई 66 का सही बिकल्प ली हो जाएगा अगला कुछन है 67 संग्या के अंथ में लगने वाले प्रत्य को क्या कहते हैं तो यह कहा जाता है तदिद क्या कहते हैं तदिद 77 का सही बिकल्प E हो जाएगा अगला कोशन है प्रेम चन्द का प्रतम उपनियास कौन सा है तो यह हो जाएगा बिकल्प भी प्रेमा बाकी सेवाशदन करम भूमी और निर्मला भी इनके ही उपनी आसमाने जाते हैं सबसे जो परसिद है तो वो है गोदान अगला कोशन है 69 ताई कहानी के लेकर कौन होंगी तो ये होंगे विशंबर नाच शर्मा कौशिक 69 का सही बिकल्प भी हो जाएगा अगला कोशन है 70 70 का सही बिकल्प भी हो जाएगा अगला कोशन है 72 कालिदास की लालित्य योजना किसकी कृति है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा हजारी परसाद द्विवेदी की अगला कोशन है चायाबाद को चायाबाद नाम किसने दिया था तो ये दिया गया था मुकुर्धर पांड़े के द्वरा 73 का सही बिकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है 74 ताब के ताए हुए दिन किसकी रचना है तो जो ताब पर ताए हुए दिन ये रचना हो जाएगी आपके त्री लोचन की ताब के ताए हुए दिन त्री लोचन की रचना होई जो तांबे के कीड है ये एक कांकी होगी तो बताना है किसकी एकांकी है ये तो 75 का सही बिकल्फ हो जाएगा ए भूबनेश्वर की अगला कोशने 76 अंधेरे बंद कमरे कौन सी विधा में है तो ये हो जाएगा बिकल्फ ए उपनियास अगला कोशने मुहंद वारा पुष्टक पड़ी जा रही है में बाच्य है तो 77 में जो बाच्य होगा तो बहोगा बिकल्फ भी करम धाडिया अगला कोशने 78 सुख दुख के मदूर मिलन से यह जीवन हो परिपूर्ण फिर घन में ओजल हो शशी फिर शशी में ओजल हो गन उपनियुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार होगा तो 78 का से ही बिकल्फ हो जाएगा बिकल्फ भी दिश्टनात अलंकार अगला कोशन है 79 खड़ी वोली के प्रतम कभी कौन है तो जो खड़ी वोली के प्रतम कभी माने जाते हैं तो जो स्ट्रीलिंग शच्ब्द होगा तो भो हो जाएगा अर्गला एटी का सही बिकल्फ डी हो जाएगा अगला कोशन है निमली कित में से शुद्बढ़तनी वाला शब्द कौन सा है तो यहां पर 81 का सही बिखल्प होजेगा बिखल्पी अंत्याक्षरी 20 बिखल्प होजेगा 801 का अगला कॉश्चन है 82, भाग और बकरी एक घाट पानी पीती है, बाक्य का शुद रूप कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प भी बाग और बक्री एक घाट पर पानी पीती है तो 82 का सही विकल्प भी हो जाएगा आगए है 83 हिमाली किस प्रकार की संग्या है तो जो हिमाली होगी ये व्यक्ति वाचक संग्या होगी 83 का सही विकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है गवया शब्द में कौन सा प्रत्य है तो 84 का सही बिकल्ब हो जाएगा एया गवया में एया प्रत्य होगा 84 का सही बिकल्ब भी हो जाएगा अगला कोशन है 85 जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है उसके लिए एक शब्द का चेन कीजिए तो यहाँ पर 85 का सही बिकल्फ हो जगा बिकल्फ दी भी पतनिक आगे प्रशन संख्या 86 से 90 तक एक पद्याश दिया गया है जिसको पढ़कर उत्तर देना है तो यहाँ पर जो पद्याश नहीं पढ़ूँगा यह आप सुमें पढ़ियेगा इसके सिर्फ मैं आपको उत्तर बता देता हूँ इसके क्या-क्या उत्तर होंगे प्रशन संख्या 86 इसमें पूछा गया है धर्ती पर इंसान के आने के बाद क्या हुआ तो यह हुआ था जंगल घटने लगे थे जानबर घटने लगे थे और पक्षी घटने लगे थे तो 86 का सही बिकल्फ हो जाएगा D यह सभी हुए थे अगला कोशन है 87 इंसान बढ़ने लगा बेतहाशा का भाव है तो 87 का सही बिकल्फ हो जाएगा इंसान खुब तरक्की करने लगा अगला कोशन है प्रकृति किस के प्रती ना इंसाफी नहीं करती तो ये होगा इन सभी के प्रती क्या क्या है जंगल के प्रती पशुपक्षियों के प्रती इंसानों के प्रती ये T8 का सही विकल्प D हो जाएगा अगला कोशन है कवीता के अंत में क्या ब्यंग ये किया गया है तो ये किया गया था इंसानों में अब इंस्यानित खतम हो गई है 89 का सही विकल्प भी हो जाएगा अगला कोशन है 90 अब कहां जाते जंगल का भाव क्या है तो यहाँ पर जो भाव होगा तो वो हो जाएगा अब जंगल समाप्त होनी लगे हैं 90 का सही विकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है 91 उसने पढ़ा उसने खोया उसने चिखा जैसे बाशा प्रियोग दर्शाते हैं तो यह होगा विकल्प A नियम कंठस्त ना होना अगला कोशन है 92 सुहेल एक साल पहले असम से पंजाब आया बह हिंदी भाशा का प्रियोग करतेस में तूटियां करता है एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे तो यह होगा विकल्प D शुहेल को भाशा प्रियोग के अधिकादिक अफसर पर प्रोचान देना चाहिए क्या होगा सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकादिक अफसर्व प्रोच्सान देना चाहिए तो 92 का से ही विकल्प D हो जाएगा अगला कोशन है 93 भाषा सिखने से होने वाली तूटियां तो क्या होगा यहाँ पर तो यह होगा भाषा सिखने की प्रक्रिया के स्वाभाविक पड़ाव है जब आप भाषा सिखते हैं उस समय आपसे तूटियां होती है तो यह भाषा सिखने की प्रक्रिया के स्वाभाविक पड़ाव होती है अगला कोशन है 94 94 बाशा तब सबसे सहज और प्रभावी रूप से सिखी जाती है जब क्या होगा बाशा परियों की दक्षता परमुख दिश्य हो 94 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है नाटक शिक्षन के सतत और व्यापक मुल्यांकन के लिए निमिलिकित में से कौन सा सरबादिक महत्पून कतन होगा या महत्पून होगा तो यहाँ पर सही बिकल्ब हो जागा पड़े ये नाटक का मंचन 95 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है ब्रामन 1883 इसमी परकाशी पत्रिका के संपादक कौन थे तो यह थे पर्ताबनायण मिश्र जो पर्ताबनायण मिश्र दवारा परकाशी पत्रिका किया नाम है तो यह हो जाए कि ब्रामन और इसका प्रकाश औन भर्ष क्या था 1883 इसमी अगला कोशन है 97 इसमें पूछा गया है 1999 इसमी में संफुन साहित्य रचना में किस हिंदी साहित्यकार को ग्यानपिट पूर्षकार से समानित किया गया तो ये किया गया था निर्मल बर्मा को 1997 का सही भी कल्ब सी हो जाएगा 1999 में निर्मल बर्मा को ग्यानपिट पूर्षकार से समानित किया गया था अगला कोशन है आंगन के पारद्वार रचना पर सन 1964 में से किस साहित्य अकादमी पुरुषकार से नवाजा गया था तो ये नवाजा गया था अग्गेजी को कब 1964 में और किस रचना के लिए आंगन के पारदुआर के लिए 1964 में इने साहित्य अकादमी पुरुसकार दिया गया था अगला कोशन है आम के पत्ते कादमी पर 2011 इस भी में किस साहित्यकार को ब्यास सम्मान दिया गया था तो ये दिया गया था रामदर्श मिशरकूं जो आम के पत्ते हैं ये इनकी प्रमुखरचना है इसलिए इनको 2011 में बियास सम्मान मिला था अगला और अंतिम प्रशन है 1844 इस्वी में हिंदी संबर्धनी सवा के संस्थापक कौन है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो बो हो जाएगा बिकल्प ए बावु दोताराम बर्मा 100 का सही बिकल्प ए हो जाएगा तो ठीक है दोस्तों यहाँ पर हमने कुल 100 प्रशनों को डिस्कस किया आप लोग अवश्य बताईए का कि आपकी इन में से कितने प्रशन सही हुए हैं और जो प्रशन मैंने आप से पूछे हैं उनका भी आपको उत्तर देना है और साथ में ही जो हमने वीडियो को लाइक का टार्गेट रखा है पचास उसे अवश्य कंप्लीट करना है ठीक है तो ठीक है यहां पर अपनी वीडियो को समापत कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतग बने थे इसका बहुत बहुत झाल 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 झाल